हलो फ्रेंज नमस्कार और वेलकम टू कोमलनाट ओफिशिल इस वीडियो में हम रिव्यू करने जा रहे हैं जी फाइफ पर स्ट्रीम हो रहे ही फिल्म बंदा को उसका एक्चल नाम है सिर्फ एक बंदा काफी है लेकिन फर शॉर्ट इस काल्ड बंदा लेकिन सबसे पहले आपको याद दिलाना जरूरी है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो इस प्रिक्टिम को कोट में रेफ्रेसेंट करता है एक बाबा है गॉर्ड मैन है प्लेट बाइ सूर्य महुण कुल श्रेष्टा उन्होंने एक नावालिक लड़की का रेप किया है अब वो लड़की के माबाब या डिस्ट्रेस्ट डिस्ट्रॉट नैच्रली क्या बीत रही है उस लड़की पर रेप विक्टिम पर और उनके माबाब पर और गरीब घराने की लड़की है बाबा की डिसाइपल थी उन पर क्या बीत रही है आप अंदाजा रगा सकते हैं वो लॉयर यानि एड़ोकेट पीसी सोलंकी के पास जाते हैं प्लेट बाय मनोज बाजपाई और एड़ोकेट पीसी सोलंकी कन्विंस हो जाते हैं कि यह लड़की जूट नहीं बोल रही है और इस लड़की के साथ बहुत ही घिनौनी हरकत हुई है यह देसाइज कि यस मैं इस लड़की का केस लड़ूंगा और इसे जस्टिस दिल लवा के रहूंगा बाबा जो है उनके आखो फॉलोवर्स है और बहुत पाफुल बहुत इंफ्लूएंशल है तो एक साइड है बाबा और उनकी लीगल थी देकन अफॉर्ड एनिधिंग इतना इंफ्लूएंस वो वील्ड करते हैं कि कुछ भी पॉसिबल है अपकॉस वो अरेस्ट हो चुके हैं लेकिन बेल की कुमार शर्मा और प्रोजेक्यूशन लॉयर आप तो जानते ही है इस प्लेड बाइ मनोज बाचवाई पीसी सुलंकी लेकिन अलग-अलग स्टेज़स पर अलग-अलग कोर्स में बहुत बड़े नामी सीनिय लॉयर्स भी आते हैं उनकी बेल प्ली आग्यू करने के लिए इ आपको असाराम बापू के लाइफ की कहानी नहीं है उस वक्स से शुरू होती है जब आसाराम बापू किसी लड़की का रेप करते है और उस रेप के केस में वो अरेस्ट हो जाते हैं and right till the judgment, final judgment is pronounced, आप तो जानते ही है उन्हें life imprisonment हो गई है तो मोटा-मोटी उस कहानी पर आधारत है, आईए सबसे पहले analyze करते हैं इस फिल्म के script को, दीपक किंगरानी ने इस फिल्म की कहानी पठकता और समबाद लिखे है and एक शब्द में अगर हम कहें तो the script is outstanding, फिल्म के hero से कम नहीं है दीपक किंगरानी क्योंकि उनकी research team ने जो research की है, काबले तारीफ है और जो drama उन्होंने create किया है, आपका मन एक second के लिए नहीं भठकेगा, इतनी बहतरीन कहानी, इतना outstanding screenplay और उतने ही exciting dialogues, in fact, इतना आनन्द आता है आपको film देखते वक्त, कि आप एक minute के लिए ना तो film को बंद करेंगे, because it's streaming on an OTT platform, आप एक minute के लिए film को बंद नहीं करेंगे, in fact, climax में आप रोएंगे या तालिया बजाएंगे, climax, wow, fantastic, final judgment day है, और judge, prosecution lawyer और defense lawyer दोनों से कहते हैं, कि आपके final statements क्या है, तो first, the defense lawyer starts, यानि विपन कुमार शर्मा, उनका final statement सुनकर आपको ऐसा लगता है, कि उन्हें आप तमाचे मारे, that is the need of the character, and फिर, Manoj बाचपाई, यानि advocate PC Solang की अपना final statement देते हैं, that final statement prepares you for the final climax, वो statement इतना impactful है, कि आपका मन करता है, seat पर आप खड़े होकर, seat या और तालिया बजाएंगे, और जब final judgment आता है, या तो आप तालिया बजाएंगे, या बजाएंगे, और अगर आप भी खाटिट है, तो आप रो पोड़ेंगे, so Deepak King Rani is no less than the hero of the film, अब एक नसे डालते हैं, actors के performances पर, Manoj Bajpai, everybody knows he's a fantastic actor, लेकिन, फिर भी, you are in for a pleasant surprise, क्योंकि इस film में, जो उन्होंने advocate PC Solang की भूमिकाने भाई है, outstanding, आप सपने में भी नहीं सोच सकते हैं, इस प्रकार की acting कोई कर सकता था, लाज जबहा, outstanding, fantastic, fantabulous, extraordinary, जितनी आरीव उनकी की जाए, उतनी कम है, you just fall in love with him, और आप उनका frustration समझते हैं, उनकी anxiety समझते हैं, last में, जब वो court में final statement दे रहे हैं, आप, मतलब यू sympathize with the character और आप कहते हैं, ऐसे भी lawyers होते हैं, इस आदमी की जीत होनी चाहिए, so, rape victim के साथ साथ, आप चाहते हैं कि PC Solang की, advocate PC Sol विपन कुमार शर्मा, जो defense lawyer की भूमिका निभार है, he is also first rate, थोड़ी देर पहले हमने कहा कि कभी-कभी आपका मन करता है, उन्हें उटकर, कमाचे मारे, such is the power of his acting, क्या acting की हैं उन्होंने भी, अदरीजा सिनहा, जो rape victim है, wow, what a performance, उनके लिए आपका दिल, actually row उटता है, किलक एमद खान, जो judge की भूमिका निभार है, he is first rate, जेहंद कुमार और दुर्गा शर्मा, as the father and mother of the rape victim, जो actress अदरीजा सिनहा है, उनके parents की भूमिका में, आप देखेंगे, जेहंद कुमार और दुर्गा शर्मा को क्या support link किया है, उनका frustration, उनका दुख, उनका distress, ये सब बहुत अच्छे से इन दोनों actors ने convey किया है, कॉसव सिनहा, जो PC सुलंकी की assistant है, उनसे आपको महबत हो जाती है, simple acting, लेकिन आपका दिल उनके लिए धड़कता है, दिल उनके काम पर जाता है, सूरिय मोहन को शेष्टा as baba, करने के लिए acting wise उनको कुछ ज्यादा नहीं है, लेकिन उ बहुत अच्छी acting की है उनोंने, अभीजीत लाहिरी, बालाजी लक्ष्मी नरसिमहन और विजय टंडन, ये तीन senior lawyers है, मैंने का ना, अलग-अलग stages पर senior lawyers भी आते हैं, इनकी acting भी लाजवाब है, और गौरांच, शर्मा और वीना मेता, as PC सुलंकी's little son and mother respectively, lend phenomenal support, अगर मनोज पाचपाई और राइटर वीपक किंगरानी, फिल्म के heroes है, तो director अपूर्व सिंह करकी कोई कम नहीं है, इनकी पहली film है बतौर director and he is a director to watch out for, जो वो drama को build-up देते हैं, किसी scene का जो build-up, वो shoot करते हैं, ऐसा है कि आपके दिलों की धड़कने इतनी तेज हो जाती है, और इतनी जोर से आपका दिल धड़कता है, आपको लगता है, बाजू में जो बैठा इंसान है, वो शायद मेरे दिल की धड़कन सुन सकता है, the tension that he has created in the film and उसके बाद जो, चाहे वो judgment of the order हो, चाहे वो कोई भी scene हो, चाहे वो bail rejection का scene हो, वो scene lives up to the tension created, तो बहुत बहुत बढ़िया direction and जैसा मैंने कहा, he is a director to watch out for, फिल्मे संगीत, संगीत और सिधार्थ हल्दीपूर और बोस का है, और वो कमजोर है, इससे बहतर गाने होने चाहिए थे, the lyrics of course are weighty, they have been written by Garima Obra, संगीत हल्दीपूर और समीर अंजार, संदीब चोटा का पाश्व संगीत, extraordinary, अर्जुन को परावर्क लाजवाब, मौमद अमीन खतीब के action और stunts seems exciting, thrilling, प्रिया सुहास की production designing और सुरभी वर्मा का art direction दोनों बहती बढ़िया है, और सुमीत कोटियन का संकलन, extraordinary, razor sharp है, एक भी scene ऐसा नहीं लगता है, जो कमजोर पड़ता है, या धीला पड़ता है, या बोर करता है, त ये फिल्म बहुत बहुत अप्रिशेट होगी, और ये कहना गलत नहीं होगा, कि ये Z5 की, आज तक की सबसे बहतरीन फिल्म है, तो दोस्तों कैसा लगा हमारा review of bandha, comment section ने जाईए और अपने comment जरूर post कीजिगा, और अगर आपने भी ये फिल्म देख डाली है, क्योंकि it has been streaming since the last two or three days, तो हमें ये भी बताईएगा आपके comments जवारा के आपको film कैसे लगी, thank you, shukriya, take very good care of yourselves and see you soon.